नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में बात करते हैं अब तब की बड़ी खबर की बेटे से हारे मुलायम अखिलेश को मिली साइकल उत्तर प्रदेश में सत्ता रूट समाजवादी पार्टी पर वर्चस्फ और उसके चुनाव चिन्न पर कब से को लेकर मुख्यमत्री अखिलेश यादव और उनके पिता मुलायम सिह यादव खेमे के बीच चुनाव आयोग में चल रही दस्तावेजी जंग अखिलेश के पक्ष में गई है चुनाव आयोग ने उन्हें पार्टी का नाम तथा उसके चुनाव चिन्न साइकल पर अधिकार दे दिया है मुखी निर्वाचन अधिकारी नसीम जैदी के दस्तकत से सुमवार शाम चारी आदेश में आयोग ने कहा कि अखिलेश के नेदरत्व वाला खेमा ही समाजवादी पार्टी है और उसे ही पार्टी का नाम और चुनाव चिन्न पाने का हक है आदेश पर जैदी के अलावा दो अन्य चुनाव आयक्तों के भी हस्ताक्षर है आयोग ने दोनों पक्षों की दलीलों पर विचार के बाद ये पाया कि अखिलेश खेमा ही असली समाजवादी पार्टी है और वो ही पार्टी के नाम तथा चुनाव चिन्न के इस्तिमाल की हगदार है इसके साथ ही पार्टी के अध्यक्षिपत को लेकर अखिलेश और उनके पिता मुलायम सीन यादफ के बीच विगत 15 दिन से चल रहा विवात समाप्त हो गया और आयोग ने अखिलेश को ही सपा का राष्ट्रिय अध्यक्ष माल लिया है आयोग के फैसले की जानकारी होते ही अखिलेश समर्थकों में खुशी की लहर दौड़ पड़ी और वे बड़ी संख्या में मुख्यमंत्री के सरकारी आवास कालिदास मार्ग पर जमा होने लगे विक्रमादिते मार्ग पर भी जहांके मुखेमंत्री अखिलेश और उनके पिता मुलायम सीह अलग-अलग मंगलों में रहते हैं समर्थकों का ताता लग गया मुखेमंत्रे के बंगले पर उनके अग उजसा ही समर्थक ने कहा कि ईश्वर ने हमारी प्रार्थना सुन ली अब हम पूरी ताकत के साथ अखिलेश भाया को जिताने में रात दिन एक कर देंगे आयोग के फैसले की जानकारी होने के बाद मुखेमातरी अखिलेश पिता का आशिरवात लेने मुलायम के बंगले पर भी गए आयोग के फैसले के कुछ घंडे पहले ही अखिलेश खेमे ने उनको राष्ट्रे अध्यक्ष बताते हुए पिता मुलायम के नीम प्रेट के नीचे उनकी नेम प्रेट लगा दी थी और अब नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर अब एटेम से एक साथ निकाल सकेंगे 10,000 रुपए नोट बंदी आयकर विभाग ने 1550 करोड के काले धन का लगाया पता एक चीन नीती पर समझोता नहीं चीन सुप्रीम कोट ने केंद्र ट्राइब, फेसबुक, वाटसेप को नोटिस जारी किये और अभिनेत्री गीता सेन का निथन